आम अदमी पार्टी ने एक बार फिर से बीजेपी के नेताओं पर गंभीर आरोप लगाया है प्रेस कॉन्फरेंस करके कहा कि उनके विधायकों को 20 से 25 करोड देने का ओफर दिया गया है बाकाइदा चार विधायक भी सामने आया है प्रवेशी बीजेपी के उपर आरोप 20 से 25 करोड रुपए एक विधायक को दिया जा रहा है और 15 से 20 विधायक उनकी जानकारी में बीजेपी के संपर्क में सरकार गिराने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग आरोप लगा रहे हैं देखें ये लोग तो बिल्कुली पागल हो चुके हैं और जब से इनको लग रहा है कि हम सारे इसमें शराब माफिया में अपना फस गे हैं शराब घोटाले में तो इनका दिमाग बिल्कुली खराब हो चुका है अभी समझ नहीं आ रहा कि उससे कैसे बचें तो चार विधायकों को आज वो बिठाके जो सारा नोटंकी हमने देखी कल वो बोल रहे थे 5 करोड दे रहे हैं आज बोल रहे हैं 20 दे रहे हैं एक विधायक के रहे हैं 25 दे रहे हैं एक कह रहे है कि कोई पूर विधायक ने कॉंटेक्ट किया एक कह रहा है पूर सांसर ने contact किया तो चारों को जो उन्होंने लिखकर दे दिया सुबहे वो सारा रटकर वहां पर आ जाये और सब लोग उनसे सवाल पूछ रहे हैं मीडिया भी सवाल पूछ रहे हैं हम भी सवाल पूछ रहे हैं आपको ये सारी offer कौन दे रहा है उसका नाम तो बताइए तो खेर ये सब कल जो है अपना E.D. ने भी case उसके उपर में दर्च कर दिया मनीश इसोदिया के उपर में और बिल्कुल जो है आरविन केजरिवाल जी बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं कि एक दो दिन में वो गिरिफतार होंगे और उसके बाद में जब कोट में जाएंगे और जब कोट ये पूछे की शराब घुटाला कितने का किया और कैसे कैसे किया मनीश जी तो वो भी यही कहें कि हमारा New York Times में लेक चपा था और हमारे विधायकों को खरीद रहे हैं तो उसके जवाब में वो यही बाते ब अचेप्ट कर रहे हैं कि हôm घँश जी तो इससे जाला क्या सबुचाई है एक विधायक खुद कर रहा है कि हम्जा ऑफर भिधायक दिया गया एक विधायक वो है जो अबने कुते से अपनी बीवी को कटवाता था एक विधायक को उसकों बढ़ा दिया बाकि विधायक सारे अपने अपने शेतरों में क्या काम कर रहे हैं, वहाँ की जनता जानती है तो पूरा मुद्धा क्या है, कि वो शराब के ऊपर में कोई जवाब नहीं दे रहे हैं ये शराब से बच्छना चाह रहे हैं, और क्योंकि जवाब देने के लिए कुछ है ही नहीं उनको मालूम है वरना मैंने कभी नहीं देखा आज तक आमादमी पार्टी से जो भी सवाल पूछा जाए हमेशा उन्होंने उसी सवाल का जवाब दिया ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब उनसे शराब के बारे में कोई बात पूछी जा रही है तो उनके पास में कोई जवाब ही नहीं है ना आरवीन केशरी वाल के पास है ना मनी सिसुदे के पास है बलकि वो ये कह रहे हैं कि हमें बहुत ही जल्दी जेल में डाला जाएगा उनको ये बात इसलिए पता है जेल में डाला जाएगा क्योंकि उनको मालूम है उन्होंने पाप किया है और अभी वो और जो है सतिंदर जैन जो तीन महिने से जेल में है वो दोनों वहाँ पर अपना जोना लूडो खेलेंगे जो विधायक सामने आया उन्होंने कहा है कि देखिए धमकी दी गई अकर नहीं साथ में आओगे तो CBI ED का इस्तेमाल होगा तो उनको भी फसाया जाएगा लेकिन हम लोग ड़ने वाले नहीं है देखिए मैं जो है संजेज सिंग तो मैं क्या बोलू उनके बारे में चारों विधायकों को ऐसे वो हैं जो है अपना लेके बैठे वे थे और मैंने एक पिच्चर देखी थी भाववली तो उसमें जब वो भाववली की अपना धरम पत्नी को वहाँ पर पकड़ के लेके आये महल में और उनसे पूछ रहे थे तो जो आदमी जो उसका सेना पती था तो जब वो बोल रहा था तो लड़ खड़ा रहा था तो भाववली ने एकदम से उसका सर काट दिया कि जो लड़ खड़ाता है उसकी केवल हाथ नहीं काटते उसका सर काट देते तो इस चारों भी ऐसी लड़ खड़ा रहे थे तो साफ तौर पर आकर बीजेपी नेता की बात करें बीजेपी सांसर की बात करें उनका यह कहना है कि देखिए अगर किसी ने ओफर दिया है तो नाम क्यों नहीं बता रहे हैं क्यों गोल-गोल बाते घुमा रहे हैं और यहां पर तो जो है मुद्धा है उसी से ध्यान ड्यवर्ट करने की कोशिश कर रही है यानि कि बीजेपी एक बार फिर से हम लावार है आमार्वी पार्टी के उपर और साफ सोर पर कह रही है कि मुख्य मुद्दे से ध्यान बटकाने के लिए इस तरीके के अनर्गल आरोप लगा रहे हैं बात कर रहे हैं सही हो की कैमरा पर साना जे तिवारी के साथ आंकिर को तबी पीने उस तिली